हेलो बच्चों नमस्कार, स्वागत है आपका क्लास 11th के सबसे धमाकेदार चैप्टर Ionic Equilibrium में। ठीक है, अब Ionic Equilibrium के पढ़ने के पहले हम केमिकल इक्विलिब्रियम बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं, क्योंकि केमिकल इक्विलिब्रियम का ही एप्लीकेशन हम आयनिक में करने वाले हैं। बहुत सारी चीजें केमिकल से हम आयनिक में लाएँगे। अब Ionic Equilibrium में अगर मुझे स्टार्ट करना है सबसे पहला टॉपिक, तो मैं आपसे पूछूँगा व्हाट इज सब्सटेंस। सब्सटेंस को आप कैसे क्लासिफाई कर सकते हो वो हमें बताना है। तो सब्सटेंस को हम क्लासिफाई कर सकते हैं on the basis of strength. Substance को हम क्लासिफाई कर रहे हैं, ध्यान से लिखना आप चीजों को, है ना। फिर से मैं बोल रहा हूं, देखते देखते नहीं पढ़ना है आपको, लिखते लिखते पढ़ना है। मतलब देखना तो है ही, तभी तो लिखोगे, है ना, तो आपको साथ साथ लिखना भी है। तो अगर मैं आपको क्लासिफाई करूं, बताऊं कि इलेक्-, आ, कि सब्सटेंस क्या क्या होते हैं, ध्यान से देखना जरा। सब्सटेंस को अगर मैं क्लासिफाई करूं, सब्सटेंस को अगर मैं क्लासिफाई करूं तो according to Ionic Equilibrium chapter अगर हम बात करें स्ट्रेंथ के बेसिस पर, तो हम बता सकते हैं कि सब्सटेंस को हम दो टाइप से क्लासिफाई कर सकते हैं, नॉन इलेक्ट्रोलाइट, नॉन इलेक्ट्रोलाइट और दूसरा बेटा इलेक्ट्रोलाइट। नॉन इलेक्ट्रोलाइट और इलेक्ट्रोलाइट। नॉन इलेक्ट्रोलाइट्स क्या होते हैं? ऐसे सब्सटेंस जो टूटते नहीं है। टूटते नहीं है का क्या मतलब है? डिग्री ऑफ डिसोसिएशन जिनका जीरो होता है। तो मैं ऐसा लिख रहा हूं कि नॉन इलेक्ट्रोलाइट जो होते हैं, ब्रैकेट में लिख देता हूं डेफिनेशन भी छोटी सी, क्या? Do not dissociate, non electrolytes do not dissociate into ions. ध्यान से समझना जरा, इनटू आयंस मतलब आप आयंस के फॉर्म में इसको नहीं तोड़ सकते। मतलब अगर मैं डीओडी के अकॉर्डिंग क्लासिफाई कर दूँ तो मैं ऐसा बोल दूँगा कि बेटा इसका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन क्या है, जीरो है। मैं अल्फा को डीओडी बोल रहा हूँ, ध्यान रखना, अल्फा को मैं क्या बोल रहा हूँ, degree of dissociation, degree of dissociation, degree of dissociation. तो सब्सटेंस को हमने क्लासिफाई किया बेटा कैसे, non electrolyte, electrolyte. Non electrolyte क्या, जिनका अल्फा जीरो, जो डिसोसिएट नहीं होते आयंस में। अब ऐसे कौन से आप पूछोगे सर हमें बताओ जरा कौन कौन से ऐसे होते हैं, तो कुछ एग्जांपल मैं आपके लिए लिख देता हूँ। जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं लिख रहा हूँ, यूरिया हो गया, ग्लूकोज हो गया, ठीक है, फ्रक्टोज हो गया, ये इन सब के फॉर्मूले तो आपको पता होंगे। यूरिया का फॉर्मूला होता है नाच दो सीओ नाच दो, नाच दो सीओ नाच दो। ग्लूकोज होता है C six H twelve O six और ये भी होता है C six H twelve O six. तो फिर डिफरेंस क्या है? ग्लूकोज में सी एच ओ होता है और फ्रक्टोज में सी डबल बॉन्ड ओ होता है। ये अब अपन जो है स्ट्रक्चर बाद में पढ़ेंगे इसके कार्बोहाइड्रेट वाले चैप्टर में, तो मैं बताऊंगा। इसमें एल्डिहाइड ग्रुप और इसमें कीटोन ग्रुप होता है। अभी आपके आ, क्योंकि आपने आईयूपीएसी तो वगैरह पढ़ ही नहीं रखे, अगर आईयूपीएसी आपने पढ़ रखा है तो बहुत अच्छी बात है, आपको पता होगा एल्डिहाइड ग्रुप क्या होता है, कीटोन ग्रुप क्या होता है। तो ग्लूकोज में एल्डिहाइड ग्रुप होता है, फ्रक्टोज में कीटोन होता है। अभी मैंने आईयूपीएसी नहीं पढ़ा है तो अभी इसको आप छोड़ दो, मतलब आप इसका फॉर्मूला ध्यान रखो कि ये दोनों के फॉर्मूले सेम होते हैं, इतना ध्यान रखना। इलेक्ट्रोलाइट की अगर बात करूं, नॉन इलेक्ट्रोलाइट का अल्फा जीरो, इलेक्ट्रोलाइट का अल्फा होता है जीरो से वन तक। देखो जरा मैं क्या लगा रहा हूं यहां, इंटरवल का ध्यान रखना। अल्फा जीरो नहीं है लेकिन जीरो से बड़ा है, अल्फा वन हो सकता है और वन से छोटा चलेगा, मतलब जीरो से वन और वन, जीरो से वन और वन। अब ये कैसे क्लासीफाई करोगे? इलेक्ट्रोलाइट को मैं बेटा बोल दूंगा क्या, दो टाइप से, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट और वीक इलेक्ट्रोलाइट। जैसे यहां अपन ने सब्सटेंस को क्लासीफाई किया नॉन इलेक्ट्रोलाइट, इलेक्ट्रोलाइट। अब स्ट्रॉन्ग में, इलेक्ट्रोलाइट में भी स्ट्रॉन्ग और वीक। अगर आप ऐसा बोलो कि अल्फा अगर वन है, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन वन है, तो बेटा उसको बोलेंगे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट। और अल्फा अगर जीरो से वन है, देखो यहां पर इंटरवल मैंने हटा दिया, मतलब इंक्लूड वाली वैल्यू हटा दी मैंने, क्योंकि अल्फा वन स्ट्रॉन्ग का हो जाएगा और जीरो से वन वीक का हो जाएगा। तो नॉन इलेक्ट्रोलाइट का अल्फा जीरो होता है, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन टूटते ही नहीं है ना। अरे बेटा जब टूटेंगे नहीं तो अल्फा जीरो ही होगा ना। और इलेक्ट्रोलाइट जीरो से वन होता है, यहां वन इंक्लूड है, ठीक है। अब अगर मैं थोड़ा आगे बढ़ूं और इसको एक्सप्लोर करें, इलेक्ट्रोलाइट को दो टाइप से बोल सकते हो, स्ट्रॉन्ग और वीक। वीक क्या होता है? जिनका अल्फा जीरो से वन और स्ट्रॉन्ग का अल्फा वन, ठीक है। मतलब मैं यहां पर डेफिनेशन लिख सकता हूं क्या, कंप्लीट डिसोसिएशन। यहां क्या होता है? कंप्लीट डिसोसिएशन, हंड्रेड परसेंट है यहां पर डिसोसिएशन, है ना। और यहां क्या है? पार्शियल डिसोसिएशन, पार्शियल डिसोसिएशन मतलब strong electrolytes complete dissociate into ions और वीक क्या है? पार्शियली डिसोसिएट इनटू आयंस, ठीक है। जैसे एग्जांपल के तौर पर अगर मैं लिखूं, सल्फ्यूरिक एसिड का नाम आपने सुना ही है, ठीक है भाई, H two S O four, K O H का नाम सुना है, ठीक है, ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होते हैं। एन ए सी एल वगैरह, के सी एल, सी एस सी एल, ये सब, तो ये क्या होते हैं? स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है। वीक इलेक्ट्रोलाइट क्या होते हैं? जैसे एग्जांपल के तौर पे लिखूं C H three C O H, acetic acid का नाम तो आपने सुना ही होगा, ये वीक इलेक्ट्रोलाइट है, ठीक है। एन एच फोर ओ एच, ये क्या है? ये वीक इलेक्ट्रोलाइट है, इस टाइप के।
तो अब आपके दिमाग में पहला सवाल क्या कि सर हमें कैसे पता चलेगा कि कौन से स्ट्रॉन्ग है, कौन से वीक हैं और कौन से नॉन इलेक्ट्रोलाइट हैं? तो मैं अभी आपको बता दूंगा, टेबल बना दूंगा, तो आपको याद करना पड़ेगा, पहले ही बता रहा हूं मैं। वैसे तो Ionic Equilibrium वाला चैप्टर पूरा लॉजिकल चैप्टर है, ठीक है, बहुत सिंपल सिंपल कैलकुलेशन होती है, लॉजिकल चैप्टर है। बस ये याद रखना पड़ेगा कि कौन से स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, कौन से वीक इलेक्ट्रोलाइट, तब जाके आपको आगे इजी लगेगा। समझना बात को, मैं जो बोल रहा हूं एक बार फिर रिपीट कर रहा हूं। आपको कैसे पता चलेगा कि इलेक्ट्रोलाइट वीक है कि स्ट्रॉन्ग है, तो वो आपको याद होना चाहिए, पहले से याद होना चाहिए आपको। और वो किसके अकॉर्डिंग बताते हैं अपन, अभी मैं थोड़ी देर बाद बताने वाला हूं आपको, है ना। तो चलो वापस आ जाते हैं, एक बार फिर समझते हैं। सब्सटेंस को क्लासीफाई कर रहे हैं किसमें, नॉन इलेक्ट्रोलाइट और इलेक्ट्रोलाइट में। अल्फा जीरो मतलब जो टूटते नहीं है, आयंस में ब्रेक नहीं होते, जैसे इस टाइप के, है ना, और भी हो सकते हैं, मैंने बस एग्जांपल के लिए समझाया है। तो अल्फा जीरो वाले नॉन इलेक्ट्रोलाइट, जिनका अल्फा जीरो से वन होता है वो इलेक्ट्रोलाइट। अल्फा अगर वन है तो स्ट्रांग है, और अगर जीरो से वन है तो वीक है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने क्लासीफाई कर लिया, इसको बढ़िया तरीके से नोट करो। अब हम इसका सेकंड क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगा strong acid, weak acid, strong base और वीक बेस। अगले क्लासिफिकेशन, जैसे ये तो हो गया अपना क्या, इलेक्ट्रोलाइट नॉन इलेक्ट्रोलाइट वाला, ठीक है, नॉन इलेक्ट्रोलाइट और इलेक्ट्रोलाइट वाला। अगला क्लासिफिकेशन हम बेस्ड ऑन कंडक्टिविटी करने वाले हैं, ठीक है। चलो इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं, दूसरा क्लासिफिकेशन बता रहा हूं। सब्सटेंस को हम क्लासीफाई कर सकते हैं बेस्ड ऑन कंडक्टिविटी। जैसे अगर मैं आपके सामने लिखूं, यहां पर मैं लिख रहा हूं क्या, नॉन कंडक्टर। दो टाइप से आप डिफाइन कर सकते हो, एक कंडक्टर एक नॉन कंडक्टर। तो नॉन कंडक्टर हो सकते हैं सब्सटेंस जो है, ठीक है, और दूसरे क्या लिख रहा हूं मैं, कंडक्टर लिख रहा हूं। तो क्या है कंडक्टर और नॉन कंडक्टर। नॉन कंडक्टर मतलब जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करते हैं, ठीक है। तो मैं यहां ब्रैकेट में डेफिनेशन भी लिख दूं क्या, डू नॉट कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, मतलब फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिसिटी नहीं होता है। जैसे वुड हो गया, रबर हो गया, इस टाइप से हम बता दें, है ना। एग्जांपल लिख देता हूं मैं, वुड, रबर, ईटीसी। और अगर मैं कंडक्टर को समझाऊं तो कंडक्टर को मैं बोल सकता हूं क्या, एक है मेरे पास मेटेलिक और दूसरा है आयनिक या इलेक्ट्रोलिटिक। तो दो टाइप से हम डिफाइन कर रहे हैं क्या सब्सटेंस को, पहले नॉन कंडक्टर और कंडक्टर। नॉन कंडक्टर क्या, जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते हैं, नहीं करते हैं, है ना। कंडक्टर क्या है, फ्लो इलेक्ट्रिसिटी।
अब अगर इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करते हैं तो दो टाइप्स, देखो इलेक्ट्रिसिटी का खेल आपको सिर्फ दो ही याद रखने हैं, क्या, इलेक्ट्रॉन के फ्लो की वजह से और आयन के फ्लो की वजह से, है ना। तो कंडक्टर में फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है, ठीक है, तो इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करते किस वजह से, मेटेलिक में लिखेंगे flow electricity due to movement of free electrons, पूरा लिख देता हूं ना, flow electricity due to, due to movement of free electrons. ये तो आप बचपन से जानते भी हो कि भाई मेटल क्यों इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट की वजह से। मैंने आपको मेटेलिक बॉन्ड में ही पढ़ाया था, इलेक्ट्रॉन सी मॉडल या इलेक्ट्रॉन गैस मॉडल, उसमें क्या होता था, कर्नल होता था, nucleus plus inner core electron, और आउटर इलेक्ट्रॉन जो होते थे बाहर वाले वो माइग्रेट कर, मतलब मूव करते रहते थे पूरे अपने, अ, मेटेलिक बॉन्ड जो अपन पढ़ते थे ना, मेटेलिक कंडक्टर उसके, है ना। तो मेटेलिक हो गया। आयनिक या इलेक्ट्रोलिटिक में लिखेंगे flow electricity, flow electricity due to, due to movement, due to movement of free ions. ध्यान से देखना जरा, जो इलेक्ट्रोलिटिक कंडक्टर होते हैं जब हम इसको पानी में डालते हैं तो ये आयन के फॉर्म में ब्रेक हो जाते हैं और आयन के भागने की वजह से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होती है, जिसको हम आयनिक मोबिलिटी भी बोलते थे। आयनिक मोबिलिटी का मतलब ही क्या है, velocity of ion in the solution. तो आयन के भागने की वजह से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होती है, इसलिए अपन क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोलिटिक कंडक्टर। मैंने आपको पहले भी बताया था क्या कि जो, आ, आयनिक या इलेक्ट्रोलिटिक कंडक्टर होते हैं वो सॉलिड फॉर्म में आयंस के, आ, मतलब फ्री आयंस नहीं होते उसमें, सॉलिड फॉर्म में तो उनका एक पर्टिकुलर लैटिस या स्ट्रक्चर होता है, तो सॉलिड में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करते। Flow electricity due to movement of free ions in molten state और एक्वा सॉल्यूशन। आप इनको पानी में डालो या इनको मॉल्टन स्टेट में ले जाओ तभी फ्री आयंस जनरेट होते हैं, ध्यान रखना। सॉलिड स्टेट में ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करेंगे, ये भी ध्यान रखना है ना। सॉलिड स्टेट में, सॉलिड स्टेट में ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करते क्योंकि उसमें फ्री आयन नहीं होते। ये इलेक्ट्रिसिटी कब कंडक्ट करते हैं, मॉल्टन में या बेटा फिर पानी में डाल दो इसको। सबसे बढ़िया तो होता है एक्वा सॉल्यूशन, मतलब पानी में डाल दो, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है ये चेक कर लो। तो फिर से आते हैं, सब्सटेंस को क्लासीफाई किया, नॉन कंडक्टर जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करते, कंडक्टर जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं। अगर करते हैं तो कैसे, फ्री इलेक्ट्रॉन की वजह से मतलब मेटालिक कंडक्टर हो जाएंगे और फ्री आयंस की वजह से इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर हो जाएंगे। ये बात ध्यान रखना यहां पर कि मॉल्टन या फ्यूज्ड, मॉल्टन या फ्यूज्ड बात बराबर हो गई, और एक्वस, ठीक है, मॉल्टन स्टेट और फ्यूज्ड स्टेट एक बात होती है और एक्वस एक दूसरी बात होती है ना, तो दोनों में ही इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है।
ये सॉलिड स्टेट में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करता। अब चलते हैं टेम्परेचर डिपेंडेंस के बारे में समझते हैं। यहां क्या होता है, टेम्परेचर बढ़ाने से कंडक्टिविटी डिक्रीज होती है, मतलब इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन कम होता है। क्यों? Due to vibration in kernels. मैंने मेटालिक बॉन्ड में बताया था, टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो कर्नल में वाइब्रेशन होता है, जिस वजह से, अ, इलेक्ट्रॉन का जो मोशन है वो सीज हो जाता है थोड़ा बहुत, तो टेम्परेचर बढ़ाने में कंडक्टिविटी डिक्रीज होती है यहां। लेकिन यहां टेम्परेचर बढ़ाते हो तो कंडक्टिविटी, यहां टेम्परेचर बढ़ाते हो तो बेटा कंडक्टिविटी बढ़ती है। क्यों? टेम्परेचर बढ़ा रही हो, इसका मतलब आप क्या कर रहे हो, आयनिक बॉन्ड तोड़ रहे हो। जैसे NaCl है, NaCl को अपन पानी में डालेंगे तो Na plus और Cl negative. अगर टेम्परेचर बढ़ा दोगे तो बॉन्ड आसानी से टूट जाएगा, आयंस जल्दी बनेंगे, आयंस का फ्लो बढ़ जाएगा, आयनिक मोबिलिटी बढ़ जाएगी। मतलब टेम्परेचर बढ़ाने से कंडक्टिविटी बढ़ती है, किसकी? आयनिक कंडक्टर या इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर की, जबकि यहां कंडक्टिविटी डिक्रीज होती है। समझ गए बात को? तो ये बहुत बेसिक सी चीज थी। दो टाइप का क्लासिफिकेशन हमने पढ़ा था, इलेक्ट्रोलाइट नॉन इलेक्ट्रोलाइट वाला और कंडक्टर नॉन कंडक्टर वाला, ठीक है। अब अपन चलेंगे जिसमें मैं आपको बताऊंगा strong acid, weak acid, strong base, weak base, ये क्या होते हैं, क्योंकि यही म-, अब आप तो ये समझो कि यहां से चैप्टर स्टार्ट होने वाला है। अब जो अगला वाला टॉपिक है यहां से मेन चैप्टर स्टार्ट है। ये तो थोड़ा पीछे का बेसिक आप जानते ही हो मेरी आदत, थोड़ा सा अपन बेसिक लेके भी चलते हैं पीछे का, कि मतलब आप चीजों को कनेक्ट कर पाओ कि क्या चल रहा है आपके साथ जीवन में, है ना। तो अब जो मेन है वहां से चैप्टर अगर आप शुरू करते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। कहां से? Strong acid, weak acid, strong base और वीक बेस से, ठीक है। चलो इसको नोट करो फिर स्टार्ट करते हैं। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं। ये वाला पॉइंट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इलेक्ट्रोलाइट्स में बता रहा हूं मैं, स्ट्रॉन्ग और वीक, ये बस इतना चीज आपको याद रखना, उसके बाद पूरा चैप्टर लॉजिकल चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। इतना तो आप याद कर ही सकते हो, और बहुत सारे आपको पहले से याद होते हैं यार। Strong acid, strong base, weak acid, weak base होते हैं कि नहीं? होते ही है ना। चलो ध्यान से देखना जरा। स्ट्रॉन्ग एसिड की अगर मैं बात करूं तो सल्फर का H two S O four ये स्ट्रांग होता है, इसका छोटा भाई कौन? H two S O three, ये वीक होता है। जिस तरीके से मैं बता रहा हूं वैसे याद रखना, तो थोड़ा सा कनेक्टिविटी करके याद रखोगे, चीजें जल्दी याद होंगी, ठीक है। जैसे नाइट्रोजन का अगर मैं लिखूं एच एन ओ थ्री तो ये स्ट्रांग होता है, इसका छोटा भाई क्या होता है बेटा? एच एन ओ टू, ये क्या होता है? वीक होता है। इस तरीके से आप याद रख सकते हो। क्लोरीन के देखना जरा, चार हमने पढ़े थे केमिकल बॉन्डिंग में, H C L O four, H C L O three, ये स्ट्रांग होते हैं, एच सी एल ओ टू और एच सी एल ओ, नीचे के दोनों भाई वीक होते हैं। चार भाई हैं, दो स्ट्रांग हैं, दो वीक हैं, सिंपल है, है ना। इसी तरीके से H C L, H B R, H I, ये स्ट्रांग होते हैं, और इसका एक भाई कौन सा? एच एफ, ये वीक होता है। इस तरीके से आप याद रख सकते हो, बहुत आसान याद रखना। अब वीक में इनके अलावा कौन कौन से हैं और भी हैं, जैसे all oxy acids of phosphorus, जितने भी आपने केमिकल बॉन्डिंग में पढ़े थे सारे oxy acid, all oxy acids of phosphorus. अगर आपको ऑक्सी एसिड्स वगैरह याद नहीं है तो प्लेलिस्ट में जाओ, केमिकल बॉन्डिंग की प्लेलिस्ट बना रखी है, वहाँ जाओ, मैंने स्ट्रक्चर बताए हैं सारे ऑक्सी एसिड वगैरह के, शायद 17 या 18 लेक्चर है, आप पीछे देख लेना, एंड से देखना, शायद 17 या 18 है ना। All oxy acids of phosphorus ये हो गए, ठीक है। कार्बन का H two C O three ये वीक होता है, ठीक। बोरॉन का H three B O three boric acid ये वीक होता है, ठीक है। और एच सी एन हो गया, ये वीक होता है। All organic acids, all organic carboxylic acid लिख देता हूँ क्योंकि इन्हीं की जरूरत पड़ेगी अपने को यहाँ पे, है ना। ऑल ऑर्गेनिक कार्बोक्सिलिक एसिड्स, जैसे अपन common formula R C O O H ऐसा लिखते हैं, ठीक है। अब आर की जगह आप एच ले सकते हो या फिर आर की जगह बेंजीन वगैरह लगा दो तो पी एच सी ओ एच भी बोल देते हैं उसको, है ना। पी एच मतलब फिनाइल ग्रुप, बेंजीन को फिनाइल ग्रुप बोलते हैं। तो ऑल ऑर्गेनिक कार्बोक्सिलिक एसिड ये वाले सी ओ ओ एच ग्रुप, ये देख लेना। तो सभी ऑक्सी एसिड ऑफ फास्फोरस होते हैं, H two C O three, H B, H three B O three, H C N, ये सब एच एफ वीक, ठीक है। अब देखना जरा स्ट्रॉन्ग बेस देखना, all alkali metals, all alkali metal hydroxides, metal hydroxides जैसे L I O H, N A O H, K O H, R B O H, ये सारे, तो अपन इन जनरल एम ओ एच लिख सकते हैं, ठीक है, कॉमा। अल्कलाइन में सिर्फ एक ही स्ट्रॉन्ग होता है, B A O H whole twice. अच्छा, एक्चुअल में ये वीक और स्ट्रॉन्ग का पता कैसे चल रहा है? इन सभी में से H plus निकाला गया और एक इक्विलिब्रियम बनाया गया। अगर के इक्विलिब्रियम जो है वो ज्यादा होता है तो हम स्ट्रॉन्ग बोल देते हैं, के इक्विलिब्रियम कम होता है तो वीक बोल देते हैं। मतलब एक्सपेरिमेंटल डेटा के बेसिस पर ये सब बताए गए कौन से स्ट्रॉन्ग कौन से वीक है, ठीक है। तो all alkali metal hydroxides MOH BOH whole twice, अपन ये सारी बातें एक्वा सॉल्यूशन के लिए कर रहे हैं ना। ये क्या होता है आपका स्ट्रॉन्ग होता है, तो ये ध्यान रखना। All alkali earth metal hydroxide MOH, NaOH, KOH, CSOH, LiOH, ये सारे के सारे, है ना। और BOH होल ट्वाइस अल्कलाइन में सिर्फ एक ही है, है ना। वीक बेस पे चलते हैं। All alkaline, all alkaline earth metal hydroxides, earth metal hydroxides, alkaline earth metal के सारे एक्सेप्ट except BaOH whole twice. क्यों? क्योंकि बेटा BaOH whole twice तो आपने स्ट्रॉन्ग में लिख रखा है ना, तो BaOH whole twice को छोड़ दो तो उसके अलावा सारे के सारे MOH whole twice weak होते हैं, ठीक है। यहां लिख देते हैं MOH whole twice, ये सारे वीक होते हैं, ठीक है, अल्कलाइन अर्थ मेटल हाइड्रोक्साइड्स, इसको छोड़ देना बस क्योंकि ये स्ट्रांग होता है, ठीक है। इसके अलावा और कौन से हैं, जैसे एल्यूमिनियम का hydroxide AlOH whole thrice, ये वीक होता है, ठीक है। और लिख लो डी ब्लॉक के अमोनिया का, अमोनिया का लिख रहा हूं NH4OH, ये हो गया। D block metal hydroxides, D block metal hydroxides जैसे CrOH whole thrice, FeOH whole thrice, इस टाइप के, ठीक है। FeOH whole twice, ZnOH whole twice, D block के आ जाए यहां पर। ये अमोनिया का NH4OH, इसको आप एक्वस अमोनिया भी लिखते हो, NH4OH को N H three और AQ ऐसा भी लिख देते हो आप, ये भी चलता है, ठीक है। और सुनो, all organic bases, all organic bases, ठीक है, जैसे नाइट्रोजीनियस बेसिस के बारे में हम बात करते हैं जिसमें नाइट्रोजन वगैरह होता है, तो ऑल ऑर्गेनिक बेसिस जैसे RNH2, इसको बोलते हैं 1 degree amine, R2NH इसको 2 डिग्री अमीन, R3N इसको 3 डिग्री अमीन। आर का मतलब क्या है? आर का मतलब है अल्काइल ग्रुप। अब ये बेटा अल्काइल ग्रुप क्या होता है? अल्काइल ग्रुप जैसे मिथाइल, इथाइल, प्रोपाइल, ब्यूटाइल, इतना तो आपने सुना होगा क्लास टेंथ में, है ना। तो आर मतलब सी एच थ्री लगा दिया तो नाइट्रोजन से एक कार्बन जुड़ा है तो 1 डिग्री अमीन। यहां C H three, C H three दो बार लगा दिया तो नाइट्रोजन से दो कार्बन जुड़े हैं तो 2 डिग्री अमीन। यहां C H three, C H three, C H three तीन बार लगा दिया तो नाइट्रोजन से तीन कार्बन जुड़े हैं, डायरेक्टली कनेक्टेड कार्बन, तो 3 डिग्री अमीन। तो ये 1 डिग्री अमीन होता है, ये 2 डिग्री अमीन होता है और ये 3 डिग्री अमीन होता है, ठीक है। और ये जो आर ग्रुप है, इस आर ग्रुप को बोलते हैं अल्काइल ग्रुप। अल्काइल ग्रुप जैसे अल्काइल मतलब मिथाइल, इथाइल, प्रोपाइल, ब्यूटाइल, इस टाइप के ग्रुप होते हैं। समझ गए बात को? अब इसमें एक पॉइंट और है, अगर कभी सॉल्ट दे दे आपको, सॉल्ट जानते हो ना आप, है ना, acid base की रिएक्शन से जो बनते हैं, अगर आपको कभी सॉल्ट दे दे तो सभी सॉल्ट जो होते हैं, ऑल सॉल्ट्स जो होते हैं, सॉल्ट्स वो होते हैं स्ट्रॉन्ग, ध्यान रखना है ना, सभी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होते हैं सभी सॉल्ट। तो आप बात को समझ गए, एक बार फिर से शुरू करते हैं। स्ट्रॉन्ग एसिड कौन कौन से होते हैं? ये वाले, ठीक है, ये डायरेक्ट ध्यान रखना आपको, ठीक। स्ट्रॉन्ग बेस क्या होते हैं? सभी अल्कली मेटल एमओएच, यहां पर एमओएच क्या क्या मिलेगा आपको? LiOH, NaOH, KOH, RBOH, CSOH ऐसा। FROH अपन लेते नहीं है, यूजुअली रेडियोएक्टिव केमिस्ट्री अपन अलग तरीके से पढ़ते हैं। वीक एसिड क्या क्या हो गए? अच्छा, इसमें एक BOH whole twice alkaline वाला ध्यान रखना। वीक एसिड कौन कौन से? H two S O three, H N O two, H C L two, H C L O, ये सारे है ना। All oxy acid of phosphorus, oxy acid of phosphorus जानते हो ना आप? H three P O four, H three P O three, H three P O two, H four P two O five, बहुत सारे जितने अपन ने लिखे थे, ठीक है, ये केमिकल बॉन्डिंग में आपको मिल जाएंगे। H two C O three carbonic acid बोलते हैं, कार्बोनिक एसिड, ठीक है, ध्यान रखना। H three B O three boric acid, H C N, ठीक है, all organic carboxylic acid, R C O H, अब इधर आर की जगह एच भी मिल सकता है या बेंजीन लगी हुई मिल जाए जिसको पी एच भी लिखा होगा, है ना। आर मतलब अल्काइल, अल्काइल जानते हो, मिथाइल, इथाइल, प्रोपाइल, ब्यूटाइल, ये सब। वीक बेस में कौन से? सभी अल्कलाइन अर्थ मेटल हाइड्रोक्साइड, किस नेचर के? M O H whole twice ही नेचर होता है अल्कलाइन अर्थ मेटल का, एक्सेप्ट ये, ये वाला तो आपने कहां लिख लिया, स्ट्रॉन्ग में लिख लिया, है ना। A L O H whole thrice हो गया, एन एच फोर ओ एच जिसको हम एक्वस अमोनिया लिखते हैं ये हो गया। डी ब्लॉक के मेटल हाइड्रोक्साइड जैसे F E O H whole thrice, F E O H whole twice, N I O H whole twice, Z N O H whole twice, मतलब डी ब्लॉक का मिल जाए आपको, है ना, तो ये वाले हो गए। ऑल ऑर्गेनिक बेसिस जैसे इस टाइप के बेस हो गए आपके, 1 degree amine, 2 degree, 3 degree. Degree का मतलब समझ गए? डिग्री का मतलब क्या है? नाइट्रोजन से कनेक्टेड कितने कार्बन हैं वही उसकी डिग्री है। जैसे नाइट्रोजन से कनेक्टेड एक, यहां पर आर मतलब अल्काइल कुछ लगाओगे ना तो सी एच थ्री लगाओगे तो एक ही कार्बन कनेक्टेड होगा, ठीक है। यहां दो एच है, एक ही कार्बन कनेक्टेड है तो ये 1 डिग्री है। या आप डायरेक्ट याद रखना चाहो कैसे, अगर एन एच टू दिख रहा है तो 1 डिग्री है, एन एच दिख रहा है तो 2 डिग्री है, और सिर्फ एन दिख रहा है तो 3 डिग्री है। मतलब सीधा सीधा सा है, नाइट्रोजन से कनेक्टेड कार्बन कितने हैं वही उसकी डिग्री हो जाएगी, ठीक है। तो इसी तरीके से 3 डिग्री होती है, बस हो गया। बाकी तो समझ गया पूरी कहानी, अच्छे तरीके से समझा दी मैंने आपको डिटेल में पूरा। तो ये अगर आपको याद होंगे तो आगे का जो चैप्टर है बहुत स्मूथ चलेगा आपका, ठीक है। तो सबसे पहला काम आपको ये याद करना है। अब मैं आपको बताने वाला हूं acid base theories, क्या क्या। आर्हेनियस थ्योरी हम पढ़ेंगे, ब्रॉन्स्टेड थ्योरी हम पढ़ेंगे और लुईस की थ्योरी हम पढ़ेंगे। पहले इसको नोट करो तभी तो पढ़ेंगे, लिख लो इसको। चलो बच्चों तो आगे बढ़ते हैं, पूरे फोकस के साथ देखना। अपन acid base theory start कर रहे हैं, बहुत डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं इसके, ठीक है, ध्यान से देखना। Acid base theory में पहली जो थ्योरी है नंबर 1, वो है आर्हेनियस थ्योरी। कौन सी? Arrhenius theory. और आर्हेनियस थ्योरी में आर्हेनियस एसिड और आर्हेनियस बेस हम पढ़ेंगे, ठीक है। अकॉर्डिंग टू आर्हेनियस हम ये बोलते हैं कि H plus donor स्पीसी, कौन सी? H plus donor species in aqueous solution, ऐसी स्पीसी है, ऐसा सब्सटेंस जो H plus donor होता है, ऐसा कंपाउंड जो H plus donor होता है उसको हम क्या बोलते हैं? Arrhenius acid. जैसे एग्जांपल के तौर पर मैं ऐसा लिख रहा हूं, आ, जैसे एच एक्स हो गया आपका, ठीक है, ये H plus देगा, X minus बनाएगा।
H two S O four हो गया, ये H plus देगा, ठीक है, H two C O three हो गया, इस टाइप के H three P O four हो गया, इनको अपन बोलते हैं क्या, एसिड। अगर मैं इन जनरल एसिड को डिफाइन करूं तो मैं ऐसे लिखूंगा कि ऐसा सब्सटेंस, ऐसी स्पीसी जो सॉल्यूशन में H plus ion दे, किसमें, सॉल्यूशन में, मतलब HA को तुमने किसमें डाला, पानी में डाला, तो क्या बनाएगा, H plus aqueous और A minus aqueous. मतलब एक्वस सॉल्यूशन में H plus देना मतलब आर्हेनियस एसिड। फिर सुन लो, एक्वस सॉल्यूशन में H plus देना मतलब आर्हेनियस एसिड, बिल्कुल सिंपल सी चीज हो गई, ठीक है। कुछ एग्जांपल मैंने यहां पर लिख दिए और पीछे मैंने आपको acid base बताए थे तो उनमें से और भी एग्जांपल हो सकते हैं, बस कुछ एग्जांपल मैंने यहां पर लिख दिए हैं आपको समझाने के लिए। बाकी आपको क्या ध्यान रखना है, ऐसी स्पीसी जो बेटा H plus ion दे, किसमें दे, पानी में। हमने एक स्पीसी को पानी में डाला, उसने H plus दिया तो ये बनेगा, सिंपल सा, ठीक है। इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखना है, M I star. Important point क्या है यहां लिख देता हूं, H three B O three is not an Arrhenius acid. Short form में इसको ए ए लिखते हैं, ब्रैकेट में लिख लो। ए ए का मतलब आर्हेनियस एसिड, ए बी का मतलब आर्हेनियस बेस, है ना। तो H three B O three is not an Arrhenius acid, लेकिन फिर भी एसिड होता है, तो कोई और एसिड होता होगा। तो अभी हम आगे पढ़ेंगे ब्रॉन्स्टेड और लुईस वगैरह, तब आपको समझ में आएगा, ठीक है। अभी आप बस लिख लो क्या, H three B O three is not an Arrhenius acid, मतलब ये H plus donate नहीं करता, ये H plus donate नहीं करता है, ध्यान रखना। अब यहां पर एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाता है, कई बुक्स में आपने हो सकता है देखा हो, H plus लिख देते हैं कई कई बार, और कई बार लिख देते हैं एच थ्री ओ प्लस। तो ये इसका डिफरेंस क्या है? एक्चुअल में होता क्या है, H plus को जब हमने पानी में डाला, मतलब HA को पानी में डाला तो H plus बना, HA को पानी में डाला तो H plus बना। अब H plus को वाटर के मॉलिक्यूल घेर लेते हैं, तो होता क्या है, जब ये जो H plus है ना, ये अगर एक वाटर मॉलिक्यूल इसके साथ जुड़ जाए, H plus के साथ एक वाटर मॉलिक्यूल जुड़ जाए, तो ये बना लेता है एच थ्री ओ प्लस, ठीक है। तो कई बार आप देखोगे ये वाली इक्वेशन ऐसे भी लिखी रहती है, कैसे, ऐसी वाली, और कई बार H plus ना लिख के यहां एच थ्री ओ प्लस भी लिख देते हैं, तो बात बराबर है, ठीक है। अब यहां पर एक क्वेश्चन और होता है, आपसे पूछते हैं which of the following species exist in the solution. मतलब होता क्या है, यहां पर ये जो एच थ्री पॉजिटिव बना, ये वाटर में तो प्रेजेंट है ही ना, तो वाटर क्या करेगा, इसको सॉल्वेट या हाइड्रेट कर देता है। मतलब होता क्या है, इसमें वाटर के मॉलिक्यूल आप ऐड करते जाओ तो स्पीसी का एग्जिस्टेंस पता चलता जाएगा। अब आपको मैथमेटिकली ऐड करना, जैसे इसमें आपने वाटर ऐड किया था बिल्कुल सिंपल मैथमेटिकली, वैसे यहां ऐड कर दो तो हाइड्रोजन तीन और दो पांच, तो एच फाइव ऑक्सीजन दो और प्लस, ये एग्जिस्ट करता है। आपसे पूछेंगे ये एग्जिस्ट करता है क्या, बिल्कुल बोल देना यस करता है। और जोड़ लो जरा, वाटर जोड़ना मैथमेटिकली, पांच और दो सात हाइड्रोजन, एच सेवन, ऑक्सीजन दो और एक तीन, ये एग्जिस्ट करता है क्या? यस करता है। और देखो जरा, अगर मैं और वाटर जोड़ूं, जोड़ना जरा, सेवन और two nine, H nine, oxygen तीन और एक चार, O four plus and so on. मतलब आपको ये सब स्पीसी दे दी जाती है ऑप्शन में, और आपसे पूछते हैं बताओ कौन सा एग्जिस्ट करता है। तो आपको चलना कैसे, उल्टा चलो, वाटर निकालते जाओ निकालते जाओ निकालते जाओ, फाइनल एच प्लस पे पहुंच जाओगे, मतलब एग्जिस्ट करता है। सिंपल सा तरीका है ना। जैसे आपको पूछते हो बताओ ये एग्जिस्ट करता है क्या, मैं वाटर निकालता यहां पहुंच जाता, फिर वाटर निकालता यहां पहुंच जाता, फिर वाटर निकालता यहां पहुंच जाता। या तो एच प्लस तक पहुंचो या एच थ्री ओ प्लस तक पहुंचो, बात बराबर ही है ना। तो अगर आप यहां तक पहुंच गए एच प्लस या एच थ्री ओ प्लस, इसका मतलब क्या है, स्पीसी एग्जिस्ट करेगी। स्पीसी एग्जिस्ट करेगी नहीं करेगी वो कैसे पता चलेगा, आप वाटर हटाते जाओ, इसमें से इसमें से कोई भी पूछ ले आपसे, हटाते जाओ, आप एंड में एच प्लस तक पहुंच जाओगे, मतलब एग्जिस्ट करेगी। एक क्वेश्चन आपको ऐसा देखने को मिलेगा, इसलिए मैंने बता दिया। समझ गए बात आरेनियस एसिड की, H plus donor in aqueous solution. अब यहां जाओ, आरेनियस बेस। आरेनियस बेस का मतलब क्या होता है, OH minus donor, OH minus donor in aqueous solution. मतलब बहुत सिंपल से एग्जांपल हैं, alkali metal hydroxide, alkaline earth metal hydroxide इस टाइप के, एल्यूमिनियम का ले लो AlOH whole thrice, GOH whole thrice इस टाइप के, है ना, ईटीसी, जो OH माइनस दे सॉल्यूशन में। मतलब इन शॉर्ट अगर मैं ऐसा लिखूं रिएक्शन को, BOH, इसने क्या करा, पानी में क्या बनाया, B plus बनाया और OH माइनस बनाया, और यहां हमने क्या लिख दिया, एक्वस। तो हम बोल देंगे ऐसी स्पीसी जो OH माइनस देती है वो आरेनियस बेस है। अब यहां भी आपसे एग्जिस्टेंस वाला क्वेश्चन पूछेंगे, बताओ एग्जिस्ट करती कि नहीं। जैसे वाटर H प्लस को घेरता था वैसे ही वाटर OH माइनस को भी घेरता है, क्योंकि वाटर में तो दोनों एंड होते हैं ना, एंड का मतलब पॉजिटिव एंड और नेगेटिव एंड, क्योंकि ऑक्सीजन हाइड्रोजन बॉन्ड में इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस होता है, तो ऑक्सीजन नेगेटिव एंड और हाइड्रोजन पॉजिटिव एंड होता है, अपन ने डाइपोल मोमेंट में पढ़ा ही था ये। तो अब आप क्या करो, इसको वाटर देते जाओ, देना जरा वाटर मैथमेटिकली, दो और एक तीन, एच थ्री ओ कितने, दो और एक नेगेटिव, इसको वाटर दे दो, बहुत सिंपल है, मैथमेटिकली आप ऐड करते जाओ। एच कितने, पांच हो गए, तीन और दो पांच, ऑक्सीजन कितने, तीन, नेगेटिव। इसी तरीके से और आप आगे बढ़ते जाओ, है ना, एंड सो ऑन। जोड़ना जरा, पांच और दो सात, ऑक्सीजन चार, तीन और एक और एक नेगेटिव। तो आपसे पूछेंगे बताओ कौन सी स्पीसी एग्जिस्ट करती है, इस टाइप से दे देंगे आपको बड़े बड़े मॉलिक्यूल, है ना। तो अब आप क्या करोगे, वाटर निकालोगे, वाटर निकाल के अगर आप OH माइनस तक पहुंचते हो मतलब एग्जिस्ट करेगा। मींस कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछ ले एग्जिस्टेंस वाला, अगर कैटायनिक वाला क्वेश्चन पूछा है तो वाटर निकाल निकाल के कहां तक पहुंचना आपको, H plus. और अगर एनायनिक वाला क्वेश्चन है, ऑप्शन में एनायनिक वाला पार्ट है, तो उसमें से वाटर निकाल लो निकाल लो निकाल लो, कहां पहुंच जाओ फाइनली OH माइनस। इससे वाटर निकालोगे यहां पहुंचोगे, इससे वाटर निकालोगे यहां, इससे वाटर निकालोगे यहां, आंसर।
मतलब मॉलिक्यूल एग्जिस्ट कर रहा है, कोई स्पीसी एग्जिस्ट कर रही है या नहीं कर रही है, वो क्वेश्चन अगर आपसे पूछेंगे तो ऐसे करना है, मैंने आपको बता दिया। अब यहाँ भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या, कभी-कभी आपको कंफ्यूज करने के लिए वो ऐसा लिख देंगे बी ओ एच होल थ्राइस, क्या ये आर्हेनियस बेस है? अब कुछ लोग क्या है, अब होशियार बनने लगते हैं कुछ लोग, क्या अच्छा ओ एच दिख रहा है निकाल देंगे, ऐसा थोड़ी होता है। दिख रहा है वो तो वो तो वो दिखा रहे हैं ना आपको कंफ्यूज करने के लिए उन्होंने दे रखा है, ये गलती मत करना कि सर यहाँ ओ एच दिख रहा है तो ओ एच निकाल देंगे, ऐसा मत करना भाई। अच्छा यहाँ बी का मतलब क्या, बोरॉन है, और यहाँ बी का मतलब कोई कैटायनिक पार्ट होगा कोई बेस का, जैसे NaOH, KOH, BOH whole two, ये सब। यहाँ बी क्या, बोरॉन, तो बोरॉन का ये जो है ना BOH होल थ्राइस, मन की आँखों से देखो इसको, सामने से मत देखो गलत हो जाएगा। एक्चुअल में बेटा ये यही तो है, एच थ्री बी ओ थ्री है, और H three B O three एक एसिड होता है, लेकिन आर्हेनियस एसिड नहीं होता। H three B O three acid होता है लेकिन आर्हेनियस नहीं होता। तो ये ध्यान रखना, B O H whole thrice is not a base, ये बेस नहीं है। एच थ्री बी ओ थ्री एक एसिड है भैया, एच थ्री बी ओ थ्री ये क्या है, एसिड है। और अभी तक मैंने आपको बताया नहीं कौन सा वाला है, क्योंकि अभी हम आर्हेनियस पढ़ रहे हैं ना, आर्हेनियस नहीं है ये, ये ब्रॉन्स्टेड भी नहीं है, ये लुईस एसिड होता है, अभी हम थोड़ी देर बाद बात करेंगे, है ना। तो एसिड तो ये होता है लेकिन ये आर्हेनियस एसिड नहीं होता, और ये बेस भी नहीं होता। आप सोचो कि ऐसा लिखा है तो हम बेस बोल देंगे, तो ये ध्यान रखना, बहुत बेसिक सी चीजें बता रहा हूं आपको, मतलब बिल्कुल डेप्थ में, जो आपको बिल्कुल कॉन्सेप्ट पकड़ के दे आपको जहां जहां, है ना। चलो इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं। Acid base थ्योरी में सेकंड थ्योरी है हमारी ब्रॉन्स्टेड Acid base थ्योरी। उसमें हम बात करेंगे ब्रॉन्स्टेड एसिड की। ब्रॉन्स्टेड एसिड को शॉर्ट फॉर्म में बी ए लिखते हैं, बी ए मतलब ब्रॉन्स्टेड एसिड, और ब्रॉन्स्टेड बेस को लिखते हैं बेटा बीबी। क्या लिखते हैं? बीबी, ब्रॉन्स्टेड बेस। अब ध्यान से सुनना, ये जो थ्योरी है ब्रॉन्स्टेड एसिड और ब्रॉन्स्टेड बेस की, ये प्रोटॉन एक्सचेंज वाली थ्योरी है। <clears throat> प्रोटॉन एक्सचेंज मतलब क्या? जैसे अगर मैं ब्रॉन्स्टेड एसिड की बात करूँ तो वो एनी मीन या फिर एनी मीडियम हो आपका या कुछ भी हो, सॉल्वेंट कुछ भी हो, H प्लस डोनर होना चाहिए। किसी भी मेथड से H प्लस डोनर हो, चाहे आप एक्वा सॉल्यूशन लो, चाहे कोई और सॉल्वेंट आपने ले लिया, चाहे वाटर आपने सॉल्वेंट ले लिया या कोई और ले लिया, मतलब H प्लस डोनर स्पीसी हमेशा क्या रहेगी, ब्रॉन्स्टेड एसिड रहेगी। तो मैं सीधा सीधा लिख रहा हूँ क्या, H plus donor by any method, ठीक है, और any solvent, H plus acceptor, बस सीधा सा कहानी है। H प्लस डोनर हो और H प्लस एक्सेप्टर हो, डोनर मतलब एसिड और एक्सेप्टर मतलब बेस। जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं लिखता हूँ, मैंने लिखा मान लो HCN, तो HCN क्या दे रहा है, HCN दे रहा है H प्लस और CN माइनस, ठीक है, H प्लस दे रहा है और CN माइनस, मतलब कोई भी एसिड एसिड होगा अगर वो H प्लस दे रहा है, ठीक है। जैसे यहाँ पर एग्जांपल के तौर पे लिखूं, मैं लिख रहा हूँ जैसे CO3 two minus, तो इसने H plus लिया, अब ये H plus आप सॉल्वेंट से भी दिला सकते हो या किसी भी मेथड से दिला सकते हो। मतलब ऐसी स्पीसी जो क्या ले ले, H plus ले ले, वो क्या होगा, ब्रॉन्स्टेड बेस। बहुत सिंपल है। तो ऐसी स्पीसी जो H plus देता है। अच्छा, अब आप बोलोगे सर H plus donor जो आप यहां लिख रहे हो ब्रॉन्स्टेड एसिड में, H plus donor वाले तो हमारे आर्हेनियस एसिड होते थे, तो बिल्कुल सही बात आप सोच रहे हो। क्या बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं लिख रहा हूं यहां पर, क्या लिख रहा हूं, एम आई स्टार वाला पॉइंट हम लिखा करते थे, <clears throat> बहुत ध्यान से देखना जरा। All A A R B A, अब ये क्या है, ए का मतलब Arrhenius acid, all Arrhenius acid are Bronsted acid, are Bronsted acid, सभी आर्हेनियस एसिड क्या होते हैं, ब्रॉन्स्टेड एसिड, बिल्कुल सही बात है। अच्छा, इसके अलावा और कोई एग्जांपल लिख सकते हो, बहुत ढेरों एग्जांपल हैं आपके पास। जैसे अगर हाइड्रा एसिड एच एक्स की बात करूं तो ये H plus दे रहा है, X minus दे रहा है, मतलब क्या हो गया ये ब्रॉन्स्टेड एसिड। तो हर वो एसिड ब्रॉन्स्टेड एसिड है जो H plus देता है। और H plus acceptor क्या हो गए आपके, ब्रॉन्स्टेड बेस। जैसे क्या अमोनिया ब्रॉन्स्टेड बेस है, अगर मैं ये रिएक्शन लिखूं तो आप बोलोगे यस सर, इस रिएक्शन में अमोनिया ब्रॉन्स्टेड बेस है, क्योंकि ये H plus ले रहा है, क्या बना रहा है, NH4 plus बना रहा है। क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं क्या सभी आर्हेनियस बेस ब्रॉन्स्टेड बेस है? गलत। क्यों? आर्हेनियस बेस में तो OH माइनस आता है ना, यहां तो H plus का ही खेल है। H plus donate करना और H plus लेना। डोनेट करना मतलब क्या हो गया, ब्रॉन्स्टेड एसिड, एक्सेप्ट करना क्या हो गया, ब्रॉन्स्टेड बेस। तो कभी आपसे ऐसा बोले कि all Arrhenius base are Bronsted base, तो आप क्या बोलोगे, फॉल्स। तो यहां पर मैं लिख भी देता हूं इसको, क्या, all Arrhenius base A B are not Bronsted base. Even कोई कनेक्शन ही नहीं है इनका, आर्हेनियस बेस का ब्रॉन्स्टेड बेस के साथ कनेक्शन नहीं है। ब्रॉन्स्टेड बेस मतलब बीबी और एबी मतलब क्या, आर्हेनियस बेस। तो ऑल क्यों लिख रहा हूं यहां पर, यही लिख दो ना सीधा, Arrhenius base are not Bronsted base, Arrhenius bases are not Bronsted bases. बहुत सिंपल सी बात है। तो यहां कोई कनेक्शन नहीं है किसका, ब्रॉन्स्टेड बेस और आर्हेनियस बेस का, लेकिन हां इसका कनेक्शन है, ध्यान से सुनना। ब्रॉन्स्टेड एसिड सभी ए ए बी ए होते हैं, all Arrhenius acid are Bronsted acid. तो जहां जहां आप देखो कि कोई स्पीसी H plus दे रहा है, मतलब वो ब्रॉन्स्टेड एसिड होना ही है। तो all Arrhenius acid A A R B A Bronsted acid, ठीक है। चलो इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं। एक थ्योरी और बची है, लुईस acid base theory, तो उसको अभी अपन थोड़ी देर बाद पढ़ेंगे। ब्रॉन्स्टेड की थ्योरी से रिलेटेड कुछ पॉइंट होते हैं, उसको पहले डिस्कस कर लेते हैं। Conjugate acid base pair, ये ब्रॉन्स्टेड से रिलेटेड है। जैसे अगर आपसे बोला जाए कि मान लो मेरे पास कोई एसिड लिखा हुआ है, ध्यान से सुनना, एसिड लिखा है, आपको एसिड से बनाना है Conjugate base, acid से क्या बनाना है? Conjugate base. तो आप क्या निकाल दो? H plus निकाल दो, तो एसिड का Conjugate base बन जाएगा, H plus निकाल दो। अगर मैं ऐसा लिखूं कि आपको मान लो कोई बेस दे रखा है और आपने उसको H plus दे दिया, तो बेटा क्या बनेगा? तो बनेगा Conjugate Acid बनेगा। तो बहुत सिंपल सी चीज है, एसिड से H plus निकाल दो तो जो स्पीसी बनेगी वो Conjugate base आएगा, और बेस में H plus दे दो तो जो स्पीसी आएगी उसको Conjugate Acid बोलेंगे। बहुत सिंपल सा। अब इससे रिलेटेड एक पॉइंट और है क्या, अगर एसिड तुम्हारा स्ट्रांग हुआ तो Conjugate base होएगा वीक, अगर एसिड तुम्हारा स्ट्रांग तो Conjugate base वीक, अगर तुम्हारा एसिड वीक, एसिड वीक तो ये स्ट्रांग। बहुत सिंपल सा है, इसलिए Conjugate बोला, बोला वीक का स्ट्रांग, स्ट्रांग का वीक। सिमिलरली अगर मैं बोलूं आपसे यहां पर बेस मैंने लिया स्ट्रांग तो Conjugate Acid क्या होएगा? वीक होएगा। समझ गए? बहुत आसान है, इससे आसान क्या होगा। अगर ये तुम्हारा वीक है तो बेटा ये होगा स्ट्रांग, ये वीक है तो ये स्ट्रांग। अब कुछ एग्जाम्पल के साथ, एग्जाम्पल से चीजें ज्यादा अच्छे से समझ में आती हैं। जैसे ध्यान से देखना, अगर मैं लिखता हूं HNO3, तो आपसे पूछूंगा बताओ HNO3 का Conjugate base क्या है, तो बेटा HNO3 का Conjugate base क्या होगा? आप इसमें से H plus निकाल दो, NO3 minus बना दो। तो HNO3 ने H दिया, H plus दिया, तो बेटा ये एसिड है, और एसिड का क्या बना? ये Conjugate base बना। अब मैं आपसे पूछूंगा बताओ स्ट्रॉन्ग और वीक कौन से हैं। अब आपकी वो वाली टेबल आ गई, देखो मैंने पहले ही बोला था आपसे कौन से स्ट्रॉन्ग एसिड है, कौन से वीक एसिड है, कौन से स्ट्रॉन्ग बेस है, कौन से वीक बेस है, ये आपको पहले से याद होगा तो इस टाइप के क्वेश्चन आप बना लोगे। ध्यान से देखना जरा, ये एसिड है HNO3, क्या होता है? ये स्ट्रॉन्ग होता है, इसका मतलब इसका ये क्या आएगा? वीक आएगा Conjugate base. तो NO3 negative is weak conjugate base. बहुत आसान, ठीक है। एक एग्जांपल से और समझना, अगर मैंने यहां लिया HF, HF ने क्या दिया? H plus दिया, क्या बनाया? F negative बनाया। ध्यान से देखना जरा, HF ने H plus दिया तो बेटा ये एसिड है, ये तो पक्का है, और ये क्या है उसका? Conjugate base. क्या है? Conjugate base है। अब देख, देखना जरा ध्यान से, HF क्या होता है? वीक या स्ट्रांग? वीक होता है भाई। हाइड्रा एसिड ऑफ हेलोजन में सिर्फ एक ही वीक है HF, बाकी सारे HCl, HBr, HI strong होते हैं। अगर ये HF है तो ये क्या है? वीक है, तो बेटा ये क्या हो जाएगा? स्ट्रांग हो जाएगा। आई बात समझ में?
समझ गए बात को? एच एफ वीक है तो उसका Conjugate base स्ट्रांग हो जाएगा, बहुत सिंपल है। तो ये कहानी इसकी हो गई। इधर आ जाओ, अगर मैं एग्जांपल से आपको समझाऊं तो ध्यान से देखना जरा, बहुत ध्यान से देखना। मैं यहां लिख रहा हूं H C O three minus, ठीक है, इसको मैंने H दे दिया, H plus दे दिया, प्रोटॉन दे दिया, क्या बनाएगा? H two C O three बनाएगा, ठीक। अब H C O three minus ने H plus लिया तो ये तो पक्का है कि ये बेस है भाई, ब्रॉन्स्टेड बेस है ना ये H plus लेने वाला, तो ये क्या बनेगा? Conjugate acid. क्या बनेगा? Conjugate acid. क्या बना? Conjugate acid बना। अब ध्यान से देखना जरा, ये क्या है, वीक है या स्ट्रांग है, वो यहां से पता चलेगा। क्यों आपने ये याद कर रखे हैं बताना। कार्बन का ऑक्सी एसिड क्या होता है बेटा? कार्बन का ऑक्सी एसिड होता है वीक। अगर ये वीक Conjugate acid है तो ये क्या हो जाएगा? स्ट्रांग हो जाएगा। कितना आसान है, बहुत आसान है, समझ गए बात को? और ध्यान से देखना, अगर मैं यहां लिखता हूं आई नेगेटिव, इसने H plus लिया, क्या बनाया? एच आई बनाया, तो H plus लेने वाला है तो ये तो पक्का है कि ये ब्रॉन्स्टेड बेस है, तो ये क्या हो जाएगा इसका? Conjugate acid. क्या हो गया? Conjugate acid हो गया। अब बताओ कौन स्ट्रांग कौन वीक? आपको उस तरफ वाले याद हैं पहले से कि मैंने बताया था एच आई क्या होता है? स्ट्रांग। तो अगर ये स्ट्रांग है तो ये क्या हो जाएगा? वीक हो जाएगा। तो कभी भी आपके सामने कोई भी क्वेश्चन आएगा तो दो टाइप का सवाल इसमें हो सकता है, या तो आपसे acid base पूछ सकते हैं कि बताओ ये एसिड है तो इसका Conjugate बेस क्या होगा, या ये बेस है तो इसका Conjugate acid क्या होगा। एक तो ये क्वेश्चन हो गया। दूसरा ये पूछ सकते हैं कि अगर एसिड स्ट्रांग है तो बताओ Conjugate बेस क्या है, वीक है कि स्ट्रांग है, तो आप उल्टा कर देना, वीक कर देना। अगर एसिड वीक है तो उसको स्ट्रांग कर देना, और इसको नोट कर लो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। लिख लो फटाफट से। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं। अगला अपना जो क्वेश्चन, अ, कर रहे हैं अपन, इसमें ध्यान से देखना जरा इनको। ये क्वेश्चन अगर आप कर लोगे अच्छे से तो आपका टॉपिक स्ट्रांग हो जाएगा ब्रॉन्स्टेड वाला, मतलब ये Conjugate acid base पेयर वाला। बहुत ध्यान से देखना। अगर मैं यहां पर, मैंने क्या लिखे क्वेश्चन समझ लो पहले, यहां पर मैंने एसिड लिखे, आपको इनके Conjugate बेस बताने हैं, और यहां पर मैंने बेस लिखे हैं, आपको Conjugate एसिड बताने हैं। कॉन्सेप्ट मैं आपको बता चुका हूं, एसिड में से H plus निकाला तो जो बेस बनेगा वो Conjugate बेस होगा पक्का, और बेस में से बेस को H plus दे दो तो जो स्पीसी बनेगी वो Conjugate एसिड बनेगा। तो बहुत सिंपल सी चीजें हैं, लिख रहा हूं मैं। HClO4 में से H plus निकालो तो क्या आएगा? ClO4 negative, मतलब ये एसिड है और उसका Conjugate बेस ये हो गया। अगला देखना जरा, HF में से H plus उड़ा दो तो क्या आएगा? F minus, बहुत आसान है। HCl में से H plus हटा दो क्या आएगा? Cl negative, क्या आएगा? Cl negative.
अमोनिया में से H प्लस हटा दो, क्या आएगा? NH2 नेगेटिव। अब कई लोग ये सोच रहे होंगे कि सर आपने पीछे अमोनिया का जो एग्जांपल बताया उसमें ये बोला कि अमोनिया ने H प्लस ले लिया तो NH4 प्लस बना लिया। हो सकता है भाई एक पर्टिकुलर स्पीसी H प्लस दे भी सकती है, ले भी सकती है, पॉसिबिलिटी अगर है तो करेगा। और इस टाइप की स्पीसी को बोलते हैं Amphi protic स्पीसी, जो H प्लस देते हैं और लेते हैं। इसके बाद टॉपिक है अगला, मैं अभी बताऊंगा आपको, है ना। तो एक स्पीसी H प्लस दे भी सकती, ले भी सकती, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो यहां आपसे पूछा गया है साफ साफ कि Conjugate बेस बता दो भैया, तो इसमें से H प्लस निकालोगे तो ये बनेगा ना। अगला देखो जरा, इसमें से H प्लस हटा दो तो क्या आएगा? HPO4 2 नेगेटिव। मतलब बहुत ही सिंपल सी चीज है, H प्लस हटाना है बस। ये, ये होता है ऑक्सैलिक एसिड, इसका नाम है ऑक्सैलिक एसिड। तो यहां पर लिखना चाहो तो लिख लो, ऑक्सैलिक एसिड है। ऑक्सैलिक एसिड हम बोल रहे हैं, यहां से H प्लस हटा दो तो क्या आएगा? HC2O4 नेगेटिव। बहुत सिंपल है, है ना। अब अगर बेस से पूछा है आपको कि बताओ Conjugate एसिड, तो अब आपको क्या करना है? H प्लस देना। तो देखो अमोनिया का एग्जांपल आ गया, अमोनिया को H प्लस दे दो, दे दो तो क्या बनेगा? NH4 पॉजिटिव बनेगा। अमोनिया H प्लस दे भी सकता है, ले भी सकता है। अगर इसने लिया तो NH4 प्लस बनेगा, दिया तो H प्लस निकाल के NH2 नेगेटिव बनाया, जो अभी अपन ने यहां बनाया है। तो एक स्पीसी दोनों काम कर सकती है, ध्यान रखना। चलो इसमें बताना, इसका नाम है मॉर्फिन। मॉर्फिन को H प्लस दे दो, तो मॉर्फिन को H प्लस दोगे तो C17 H19 थे, एक H प्लस मिल गया तो H20 NO3 और पॉजिटिव चार्ज लगा दिया अपन ने ऐसा, ठीक है। C6H5NH2 इसका नाम है एनिलीन, और इसको तुम H प्लस दोगे तो C6H5NH3 तीन हो गए और एक पॉजिटिव लगा दो। कुछ नहीं करना आपको, H देके पॉजिटिव लगाना है, इससे आसान क्या होगा यार। ClO नेगेटिव, इसको H प्लस दे दो भैया, HOCl बन जाएगा। भाई ये पहले से नेगेटिवली चार्ज है, H प्लस लेके HOCl बना लेगा। HS माइनस, अच्छा देखो HS माइनस भी दोनों काम कर सकता है, H प्लस दे भी सकता है, ले भी सकता है, लेकिन आपसे इसमें पूछा Conjugate एसिड, तो इसको H प्लस दे दो तो क्या आएगा? H2S, ठीक है। कभी अगर आपसे पूछे इसका Conjugate बेस बताओ तो H प्लस निकाल के H2 माइनस आंसर दोगे आप, लेकिन Conjugate एसिड पूछा है तो H प्लस दिलवा के H2S बनाओगे, बहुत आसान। N2H4 का क्या बनाना है? Conjugate एसिड, तो क्या करना है? H प्लस देना है, तो N2H4 पहले से था, एक H और आ गया और प्लस आ गया, बहुत आसान है, इससे आसान कुछ भी नहीं है। अब इनमें से मैं पूछते जाऊंगा, आप बताते जाना कौन कौन से स्ट्रॉन्ग और कौन कौन से वीक है, बताओ जरा फटाफट से। HClO4 मैंने क्या लिखा था? स्ट्रॉन्ग एसिड लिखा था, तो इसका Conjugate बेस वीक आएगा, तो स्ट्रॉन्ग को मैं यहां S लिख देता हूं और वीक को यहां W लिख देता हूं, ठीक है। तो ये स्ट्रॉन्ग और ये वीक है। अगला देखो जरा, HF वीक होता है तो उसका Conjugate क्या होगा? स्ट्रॉन्ग होगा, बहुत सिंपल है। यहां बताओ, ये स्ट्रॉन्ग होता है तो इसका Conjugate क्या होगा? वीक होगा।
अगला अमोनिया, ये वीक होता है, एक्वस अमोनिया पर लिखा करते हैं ना, याद करो, है ना, तो अमोनिया क्या वीक होता है, तो ये क्या हो जाएगा, स्ट्रांग हो जाएगा, बहुत आसान है। H two P O four negative क्या होता है, वीक होता है कि स्ट्रांग होता है? देखो एच थ्री पी ओ फोर जो ऑक्सी एसिड और फॉस्फोरस बताए थे मैंने, वो सारे वीक हैं, तो उसके बाद के भी वीक हैं, मतलब ये वीक है तो इसका ये क्या हो गया, स्ट्रांग हो गया। ऑक्सैलिक एसिड ये आपका मिलता जुलता है कार्बोक्सिलिक एसिड वगैरह से, है ना, तो ये क्या हो गया आपका, वीक हो गया, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, स्ट्रांग हो जाएगा। ऐसे चलना है आपको, बहुत आसान है, ठीक है। ये पीछे अगर नहीं लिखा तो इसको याद कर लेना। अमोनिया क्या है आपका, वीक है, तो ये क्या हो गया, स्ट्रांग हो जाएगा, बहुत आसान है ना। ये क्या है आपका, देखो मॉर्फिन जो है सी सेवनटीन, कार्बन इतने ज्यादा ना, बहुत ज्यादा कार्बन होते तो आप ऑर्गेनिक ले लो, ठीक है। तो organic base, organic base, organic base क्या होता है, वीक होता है, तो ये क्या हो जाएगा, स्ट्रांग हो जाएगा, बहुत आसान। ये भी ऑर्गेनिक बेस है, ठीक है, तो ये वीक, तो ये क्या हो जाएगा, स्ट्रांग, बहुत आसान। अगला सी एल ओ नेगेटिव, ये आपने इसको डायरेक्ट यहां से नहीं पढ़ा, यहां से पढ़ा। एच ओ सी एल क्या होता है, वीक एसिड होता है, तो ये क्या हो जाएगा, स्ट्रांग हो जाएगा। ऐसे चल लो। एच टू एस ये वीक होता है, ठीक है, क्योंकि वाटर भी वीक होता है तो एच टू एस वीक होता है ना, तो एच टू एस वीक होता है, अगर नहीं लिखा तो इसको भी याद कर लेना, वीक होता है, ठीक है, तो इसका ये स्ट्रांग होगा। दूसरा पार्ट एन टू एच फोर, ये वही आ गया आपका अमोनिया जैसा, तो ये वीक होता है, तो ये इसका क्या हो जाएगा, स्ट्रांग हो जाएगा। इस तरीके से आप वीक स्ट्रांग पता लगा सकते हो, ठीक है। तो अभी हो सकता है आपको दो नई चीजें पता चली हो, एच टू एस वीक है और ऑक्सैलिक एसिड वीक है, ठीक है। तो इसको चाहो तो आप पीछे टेबल बना रखिए, बहुत जगह वहां, तो वहां लिख लो, है ना, बाकी ध्यान रखना है। समझ गए बात को? एसिड से Conjugate बेस और बेस से Conjugate एसिड कैसे बनाना है और स्ट्रॉन्ग और वीक का पता कैसे लगाना है। इनमें इनमें दिक्कत आएगी तो आप देख लो कार्बन ज्यादा है ना, जहां कार्बन दिखेगा वहां बोल देना वीक है, सीधा सीधा, है ना, और उसका Conjugate स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। समझ गए बात को? चलो इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। जो अभी मैं बात बोल रहा था कि एक पर्टिकुलर स्पीसी एच प्लस दे भी सकती ले भी सकती, उसको बोलते हैं Amphi protic स्पीसीज, तो उनके बारे में पढ़ लेते हैं। वो भी ब्रॉन्स्टेड से ही रिलेटेड है। क्यों? एच प्लस देना और एच प्लस लेना, ये किसने सिखाया हमें? ब्रॉन्स्टेड ने सिखाया ना, ठीक है। चलो नोट करो इसे। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं। ब्रॉन्स्टेड से ही रिलेटेड एक कॉन्सेप्ट है Amphi protic स्पीसीज। नाम से क्लियर है, एम्फी मींस दोनों साइड, प्रोटिक मींस प्रोटॉन, मतलब H plus डोनर भी हो और एक्सेप्टर भी हो। मतलब मैं सिंपल एक लाइन में लिख दूं क्या, H plus donor, donor as well as, as well as H plus acceptor, मतलब डोनर भी हो और क्या हो, एक्सेप्टर भी हो, तो ही हम उसको बोलेंगे बेटा Amphi protic स्पीसीज। जैसे अगर मैं आपके सामने लिखता हूं H C O three minus, अगर मैं इसमें से H plus हटा देता हूं तो मैं माइनस लगा रहा हूं, ठीक है, H plus हटा देता हूं तो क्या बनेगा, C O three two minus, क्या बनेगा, C O three two minus. अगर मैं इसको H plus दे देता हूं अगर H प्लस दे देता हूं तो क्या बनेगा? H2CO3। कितना आसान है, बहुत आसान है। अगला देखना जरा, अगर मैं लिखता हूं एच एस माइनस, इसमें से H प्लस हटा दो तो आएगा H2 माइनस, और इसको H प्लस दिलवा दो तो आएगा H2S। कितना आसान है भाई, इससे आसान क्या होगा। और देखो, अगर मैं आपसे बोलूं H2PO4 नेगेटिव, अगर मैं इसमें से H प्लस निकाल दूं तो क्या बनेगा? HPO4 2 नेगेटिव, और अगर इसको H प्लस दिलवा दूं तो क्या बनेगा? H3PO4। ऐसा होता है, ठीक है। और अब ध्यान से देखना जरा, अगर मैं आपसे बोलूं H2PO3 नेगेटिव, अगर मैं इसमें से H प्लस निकाल दूं तो बनेगा HPO3 2 नेगेटिव, सही ना? H प्लस निकाला तो HPO3 2 नेगेटिव, ठीक। अगर मैं इसको H प्लस दिलवा दूं तो क्या बनेगा? H3PO3, ठीक है। बहुत ध्यान से देखना जरा, अगर मैं आपसे बोलता हूं कि H2PO2 नेगेटिव, अगर मैं इसमें से H प्लस निकाल दूं तो क्या बनेगा? HPO2 2 नेगेटिव। अब यहां आपने कर दी गलती, ये बनेगा ही नहीं भाई। H कौन से निकलेंगे? जो O से जुड़े हैं बेटा, इसमें H O से थोड़ी जुड़ा है, इसमें P से जुड़ा है भैया। ध्यान से देखो जरा, अब मैं इनके स्ट्रक्चर बना रहा हूं, किसके? H3PO3, H3PO4 वगैरह ये सब, ठीक है। ध्यान से देखना जरा, अगर मैं H3PO4 का स्ट्रक्चर बनाऊं तो बनेगा ऐसा, और ये स्ट्रक्चर हमने केमिकल बॉन्डिंग में बनाना सीखा था। अब ध्यान से समझना कॉन्सेप्ट, ऐसा, यहां O के साथ H जुड़ा है, मुझे इसका बनाना है तो एक H प्लस पहले से निकाल के रख लो, तो ये हो गया क्या? H2PO4 नेगेटिव। देखो H2P 1 2 3 4 O हो गए और नेगेटिव हो गया, मतलब इसका स्ट्रक्चर ये है। अब बताओ ये H प्लस ले सकता है क्या? बिल्कुल ले सकता है। लेगा तो कहां से लेगा? O नेगेटिव H प्लस लेगा, मतलब आपने जो H प्लस दिया वो एक्चुअल में इसको दिया, तभी H3PO4 बना। क्या इन, इसमें से H प्लस निकल सकता है? हाँ निकल सकता है, या तो यहां से निकालो या यहां से निकालो, बात बराबर है। तो इन दोनों में से कहीं भी एक जगह से H प्लस निकाल सकते हो, मतलब ये बनेगा। मींस ये बिल्कुल परफेक्ट अपन ने सही लिखा था। अगला देखना H2PO3 नेगेटिव, मैं क्या बना रहा हूं, पहले इसका स्ट्रक्चर बना रहा हूं, उसी से ही हम एडिट करके इसका बना लेंगे। ये हो गया आपका H3PO3 का। अब मुझे इसका बनाना है तो यहां से H हटा दिया, क्या दिखेगा? नेगेटिव। अब ध्यान से देखना जरा, इसमें से H प्लस निकालो तो चाहे, अच्छा एक ही है, इसमें से H प्लस निकालो तो यहां से निकालो, इसमें से H प्लस निकालो तो यहां से निकालो इस जगह से, अगर दिलवाओ तो इसको दिलवाओ, मतलब दोनों काम हो सकते हैं ना। ऑक्सीजन से जुड़ा H निकलता है, ध्यान रखना, तो ये निकलेगा तो ये निकलेगा, और अगर आएगा तो इसके पास आएगा, मतलब ये भी सही लिखा है। अगला देखना जरा, मैं H2PO2 नेगेटिव में से मैं पहले H three, sorry, H3PO2 का बना रहा हूं, ठीक है, ध्यान से देखना जरा।
मैंने पहले H3PO2 का स्ट्रक्चर बना दिया और ये H उड़ा दिया, क्या आया? नेगेटिव। अब ध्यान से समझना, क्या मैं इस स्पीसी में से H plus निकाल सकता हूं? नहीं निकाल सकते। क्यों? ऑक्सीजन से H नहीं जुड़ा, P से H जुड़ा है, तो H निकलेगा नहीं, इसलिए मैंने बोला था ये गलत है। लेकिन हां, इसको H plus मिल जाएगा, किसको? किसको? इसको। तो क्या बना लेगा? H3PO2। मतलब ये वाली स्पीसी एम्फीप्रोटिक नहीं है, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो अगर मैं इसको वन लिखता हूं, इसको टू लिखता हूं, इसको थ्री लिखता हूं, तो लिखूंगा one and two, one and two are amphiprotic, amphiprotic मतलब ये H2PO4 negative, H2PO3 negative, ये दोनों एम्फीप्रोटिक हैं, बट थ्री, थ्री मतलब H2PO2 negative is not amphiprotic. समझ गए बात को? तो वन और टू एम्फीप्रोटिक हैं, थ्री वाला एम्फीप्रोटिक नहीं है। ये यहां पर लोग गलती करते हैं इसमें। ये किससे स्ट्रक्चर से मैंने बनाया, और ये आप ध्यान रखना, फॉस्फोरस के ऑक्सी एसिड में मैंने बनाना बताया था, एक बार फिर रिवाइज करा देता हूं, केमिकल बॉन्डिंग में खैर मैंने बताया था। कभी भी आपको फॉस्फोरस का ऑक्सी एसिड बनाना हो तो सबसे पहले पी बनाया करो, फिर उसमें एक डबल बॉन्ड हो अपनी तरफ से लगा दो। अब जितने एच हैं उतने ओ एच लगा दो, ओ खत्म हो जाए तो एच लगा दो। जैसे अब मैं बना के बता रहा हूं आपको, रिवीजन भी हो जाएगा। मैं H3PO4 का बना के बता रहा हूं, ध्यान से देखना। इसका स्ट्रक्चर बनाना था तो सबसे पहले पी के साथ डबल बॉन्ड हो, कितने ओ बचे? तीन, तीन एच, मतलब यहां क्या लगा दोगे? तीन ओ एच, खत्म हो गया काम। कितना आसान था। फिर इसी से ही एडिट करके मैंने ये बना लिया था। मुझे इसका बनाना है तो पी के साथ क्या लगाओगे बेटा? डबल बॉन्ड हो। अब यहां कितने ओ बचे? दो, तो दो ओ एच बनेंगे, तो एक ये ओ एच बन गया और एक ये ओ एच बन गया, और बाकी कुछ नहीं बचा, एच बचा, तो एच सीधा जोड़ दो पी के साथ, ओ तो खत्म हो गए थे ना। चलो अगला देखना, इसका देखना, पी के साथ डबल बॉन्ड हो एक लगा दिया सबसे पहले। अब कितने ओ बचे? एक ओ बचा, तो एक ओ एच बन गया, बाकी दोनों एच बचे, तो सीधे सीधे जोड़ दिए, ऐसे बनाते हो। समझ गए बात? तो कभी भी गलती मत करना, भावना में बह के लोग इसको भी बोल देते हैं एम्फीप्रोटिक, जरूरी नहीं कि ऐसा एच दिख रहा तो निकालोगे ही, ऑक्सीजन से जुड़ा एच निकालना है आपको, है ना। तो क्या कॉन्सेप्ट था, एक बार फिर रिवीजन कर लो। H plus donor as well as acceptor, उसी को बोलते हैं amphiprotic. Amphi means both side, protic means proton. H plus के साथ खेलना है, एच प्लस दिलवाना है और एच प्लस लेना है। समझ गए बात? बहुत आसान चीज थी। चलो इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं, लुईस एसिड और लुईस बेस के बारे में पढ़ लेते हैं। एक्चुअल में ये चीज मैंने आपको केमिकल बॉन्डिंग में ऑलरेडी पढ़ा रखी है, बहुत अच्छे से डिटेल में हमने सारी चीजें पढ़ी थी। आपको लग रहा होगा कि सारा लिख दिया मैंने, मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि ये चीज हम पहले पढ़ चुके हैं, फटाफट से अपना टाइम भी बचेगा और एक बार रिवाइज, क्विक रिवीजन भी हो जाएगा आपका। तो जो चीजें हमने केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ी थी वही चीज दोबारा से यहां मैंने लिख दी है और एक बार समझा देता हूं क्या कहानी है, ठीक है।
देखो वही चीज अपन पहले लिखते हैं जो आपने कहीं पहले पढ़ रखी होती है, फिर मैं उसको एक्सप्लेन कर देता हूं। अदरवाइज आपको भी पता है मेरी आदत, मैं क्या करता हूं लिखते लिखते ही पढ़ाते जाता हूं, मुझे भी उसमें बहुत मजा आता है। लेकिन ये आप जानते हो पहले से, इसलिए थोड़ा सा क्विक रिवीजन भी आपका हो जाएगा। लुईस Acid लुईस बेस अगली थ्योरी है, क्या है? लुईस Acid होते हैं लोन पेयर एक्सेप्टर। क्या होते हैं? लोन पेयर एक्सेप्टर। जो लोन पेयर लेते हैं उसको लुईस Acid बोलते हैं, और लोन पेयर डोनर जो होते हैं वो लुईस बेस होते हैं, ठीक है। अब लुईस Acid में हमने क्या क्या लिखे थे? सेंट्रल एटम जिसके पास इनकम्प्लीट ऑक्टेट हो, मतलब जैसे यहां देखो बोरॉन के पास तीन बॉन्ड बना रखे हैं एक्स के साथ, मतलब छह इलेक्ट्रॉन है, होने आठ चाहिए थे, मतलब वैकेंट ऑर्बिटल है। सिमिलर इसके पास भी ऐसा ही है और इसके पास भी ऐसा ही है। ये देखो S three B O three बहुत इंपॉर्टेंट है ये, है ना, S three B O three Lewis acid होता है। एक दूसरा केस होता है सेंट्रल एटम है वैकेंट डी ऑर्बिटल, आपको पता है vacant d orbital atomic number thirteen से लेकर सेवनटीन तक और उसके नीचे वाले सबके पास होते हैं। तो इन सबके पास क्या है? वैकेंट डी ऑर्बिटल है, ठीक है। ये जो सेंट्रल एटम आपको सब दिख रहे हैं चमकते हुए जो मैं बना रहा हूं, इन सबके पास क्या है? वैकेंट डी ऑर्बिटल है। यहां जो बॉक्स बनाया है वो वैकेंट कौन से थे? अगर मैं आपसे पूछूं कौन से वैकेंट है, ये वैकेंट पी है क्योंकि ये सेकंड पीरियड का है, और ये एल्यूमिनियम भले ही थर्ड पीरियड का है लेकिन ये जो खाली है वो पी वाला ही है। क्यों? क्योंकि उसने तीन बॉन्ड बना रखे हैं, तो ये वैकेंट पी है। अगर यहां और अच्छे से बोलूं तो vacant two P, vacant two P, ये वैकेंट थ्री पी है ना, ये जो है ये वैकेंट डी बना रहा हूं मैं सारे, तो ये सब क्या होगा, ये वैकेंट डी ऑर्बिटल वाले होते हैं, ठीक है। ये सब क्या होते हैं? वैकेंट डी ऑर्बिटल वाले होते हैं। तो ये सारे के सारे और भी ऐसे एग्जांपल हो सकते हैं। एटॉमिक नंबर थर्टीन से सेवनटीन उसके नीचे बस ये ध्यान रखना। मॉलिक्यूल विद मल्टीपल बॉन्ड, ये सामने से देखने पर ना तो ये लुईस Acid लगते हैं ना ही ये लुईस बेस लगते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर ये लुईस Acid होते हैं। मतलब अगर कोई लुईस बेस इसको इलेक्ट्रॉन देने आएगा तो ये बोलेगा हाँ हम इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं। कैसे रख सकते हैं? जैसे CO2 का एग्जांपल बता रहा हूं, ये बोलेगा इस ऑक्सीजन से बेटा अपने इलेक्ट्रॉन ले लो, हमें तो कोई लुईस बेस देने आ रहा है। तो ऑक्सीजन बोलेगा अच्छा ठीक है हम अपना बॉन्ड तोड़ लेते हैं, तो ये अपने पास इलेक्ट्रॉन रख लेगा और यहां पॉजिटिव क्रिएट हो जाएगा, यहां नेगेटिव, और कोई लुईस बेस इसको देने आएगा तो अब इसके पास वैकेंट ऑर्बिटल बन गया ना, तो वो ले लेता है, ठीक है। मतलब ये मल्टीपल बॉन्ड वाले रख सकते हैं इलेक्ट्रॉन चाहें तो, ठीक है। तो ये एग्जांपल याद रखना। कैटायंस हो गए जैसे Ag plus, Na plus, Li plus, इन सबके पास वैकेंट ऑर्बिटल है, आप देख लो, है ना। जैसे H plus देखो तो H के पास एक इलेक्ट्रॉन था, प्लस लगा तो एक इलेक्ट्रॉन निकल चुका है, अब एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं है H plus के पास, तो अब इसको दो इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, ड्यूप्लेट पूरा करना है ना। तो ये बहुत सारे मैंने लिख दिए यहां पर, इन सबके पास वैकेंट ऑर्बिटल है, मतलब ये इलेक्ट्रॉन रखना चाहते हैं, लोन पेयर लेना चाहते हैं, ठीक है। तो ये कुछ कैटायंस याद रखना आप, वैसे आपको याद होंगे, केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ रखा हमने। लुईस बेस पे आ जाओ, लोन पेयर डोनर वाले लुईस बेस होते हैं। सेंट्रल एटम जिसके पास लोन पेयर है, जैसे नाइट्रोजन के पास एक लोन पेयर, ऑक्सीजन के पास दो होते हैं, लेकिन मैं एक ही बना रहा हूं, एक लोन पेयर, इसके बाद दो होते हैं, एक ही बना रहा हूं, मतलब लोन पेयर है, लोन पेयर डोनर हो गई है ना। एनाइंस हो गए, जैसे ये सारे एनाइंस हैं, इनके पास कहीं ना कहीं लोन पेयर होगा, एनाइंस के पास भी लोन पेयर होगा, कहीं ना कहीं लोन पेयर इसके पास होगा, जैसे ऑक्सीजन के पास होगा, यहाँ SO4 two negative में ऑक्सीजन के पास होगा, यहाँ एक्स, यहाँ नाइट्रोजन, यहाँ ऑक्सीजन हो गया, यहाँ कार्बन के पास भी होता है, नाइट्रोजन के पास भी होता है, यहाँ ऑक्सीजन के पास होता है। मतलब इलेक्ट्रॉन इनके पास लोन पेयर होगा ही होगा, क्योंकि ये एनाइन बने ही तभी है। अब यहां पर मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज ध्यान रखने वाली, अगर आपसे कोई बोले NH4 plus क्या है? तो पहली नजर में आप बोलोगे अच्छा कैटाइंस में तो सर ने ये लिखा है, लेकिन ऐसी गलती मत करना, इसका ऑक्टेट पूरा है और इसके पास वैकेंट डी नहीं है। देखो NH4 positive में नाइट्रोजन ने हाइड्रोजन के साथ चार बॉन्ड बना रखे हैं, मतलब आठ इलेक्ट्रॉन है। अगर कोई लुईस बेस इसको देने आएगा, अगर आप ऐसा सोचते हो, अगर आप ऐसा सोचते हो कि सर कैटायन है लुईस एसिड होगा, नहीं भैया गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन रखेगा कहां, ना तो इसके पास वैकेंट डी है और इसका ऑक्टेट भी पूरा है। तो ये ध्यान रखना, NH4 positive neither Lewis acid nor Lewis base, ठीक है, नाइट्रोजन के पास लोन पेयर भी नहीं है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। दूसरा पॉइंट, क्या सभी ब्रॉन्स्टेड बेस लुईस बेस होंगे? यस होंगे, तो ये भी लिख लो, ऑल बीबी आर एल बी। क्यों ऐसा होगा? क्योंकि ब्रॉन्स्टेड बेस का मतलब क्या है, आप याद करो ब्रॉन्स्टेड वाली रिएक्शन क्या होती थी, H प्लस लेता था, ध्यान से सुनना, H प्लस लेता है, जैसे मैं एग्जांपल से समझा देता हूं आपको। सपोज मेरे पास लिखा है सी एन माइनस लिखा है, ठीक है, तो इसने H प्लस लिया तो क्या बना लिया HCN। यही रिएक्शन से तो आप बताओगे ना कि ये ब्रॉन्स्टेड क्या हो रहा है, ये H प्लस ले रहा है ना, मतलब ये क्या है, ब्रॉन्स्टेड बेस है। आप क्या बोलोगे, ब्रॉन्स्टेड बेस बोलोगे ना, और इसको बोलना चाहो तो Conjugate Acid बोल दो, ठीक है, क्या बोलो, Conjugate Acid, अगर आपकी इच्छा है बोलने की, है ना, सारी चीजें बताता जा रहा हूं मैं आपको। तो ये ब्रॉन्स्टेड बेस है, इसने H प्लस लिया तो HCN बना लिया। तो अगर मैं ब्रॉन्स्टेड के नजरिए से बात करूं तो ये ब्रॉन्स्टेड बेस है, अगर मैं लुईस के नजरिए से बात करूं तो आप क्या बोलोगे, ये लुईस बेस है और H प्लस लुईस एसिड होता है, तो ये बन गया। समझ गए बात को? तो सभी ब्रॉन्स्टेड बेस लुईस बेस होते हैं, लेकिन रिवर्स इज नॉट ट्रू, ये भी ध्यान रखना, रिवर्स इज नॉट ट्रू, मतलब लुईस बेस ब्रॉन्स्टेड बेस नहीं होते। अब एग्जांपल समझना जरा ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट मैंने बताया था आपको केमिकल बॉन्डिंग में। अमोनिया की रिएक्शन अगर मैं करवा दूं BF3 के साथ, तो बोरॉन के पास वैकेंट ऑर्बिटल और इसके पास लोन पेयर, ये इसको दे देगा, तो क्या बनेगा, यहां बनता है एडक्ट बनता है। कभी भी लुईस एसिड, ध्यान से सुनना, कभी भी लुईस एसिड लुईस बेस की रिएक्शन होती तो एडक्ट फॉर्मेशन होता है। एडक्ट कैसा, ये लोन पेयर अपना किसको दे रहा है, बोरॉन को दे रहा है, और इसने क्या कर लिया, अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर लिया बोरॉन ने, है ना। तो ये हो गया एडक्ट बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, एडक्ट। कोई नई चीजें नहीं है ये, आपके पहले पढ़ रखी हैं, हो सकता है किसी को नई नहीं लग रही हो क्योंकि केमिकल बॉन्डिंग का लेक्चर ही नहीं देखा किसी ने। तो एक बार जरूर केमिकल बॉन्डिंग के सारे लेक्चर देखो, पूरी केमिस्ट्री उससे कनेक्टेड है कहीं ना कहीं, है ना। तो लुईस बेस अगर किसी कोई पहली बार भी समझ रहा है ना तो उसको समझ में आ जाएगा, ठीक है, इतना ज्यादा टफ नहीं है ये। अगर कोई सोच रहा है कि सर हमने तो केमिकल बॉन्डिंग का लेक्चर देखे नहीं, कोई दिक्कत नहीं, वैकेंट ऑर्बिटल होगा तो लुईस एसिड, लोन पेयर होगा तो लुईस बेस, और क्या चाहिए आपको, है ना। तो नाइट्रोजन ने अपना लोन पेयर इसको दिया, ध्यान से देखना, क्या मैं इसको लुईस बेस बोलूंगा? यस। इसको लुईस एसिड बोलूंगा? यस। क्या मैं इसको ब्रॉन्स्टेड बेस बोल सकता हूं? नहीं ना, अरे H प्लस थोड़ी ले रहा है ये, H plus ले रहा है क्या? नहीं ले रहा ना, तो ब्रॉन्स्टेड बेस नहीं बोल सकते। तो लुईस बेस, सारे लुईस बेस ब्रॉन्स्टेड बेस नहीं होते, लेकिन हाँ जो भी ब्रॉन्स्टेड बेस होगा वो एल भी जरूर होगा, लुईस बेस जरूर होगा, ठीक है। यहां मैंने एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बताया था, एक बार आप लोगों को ही बता दूं जो लोग नए हैं मान लो। आ, इसका हाइब्रिडाइजेशन पूछा जाता है नाइट्रोजन का sp3, क्योंकि तीन सिग्मा और एक लोन पेयर। इसका हाइब्रिडाइजेशन sp2, क्योंकि तीन सिग्मा वैकेंट ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन में काउंट नहीं होता। लेकिन after reaction, after adduct formation इसके एक दो तीन चार ये भी काउंट होता है हाइब्रिडाइजेशन में ना, मतलब sp3। और अब ये भी तो sp3 हो गया आफ्टर रिएक्शन, क्यों चार बॉन्ड हो गए इसके। तो ये ध्यान रखना, क्वेश्चन आ चुका है एक बार एग्जाम में, क्या कि नाइट्रोजन का हाइब्रिडाइजेशन बिफोर रिएक्शन क्या है बेटा sp3, after reaction क्या है sp3, same है। लेकिन बोरॉन का hybridization before reaction sp2, after reaction sp3 है, ठीक है। तो ये बहुत ध्यान रखना, एडक्ट फॉर्मेशन इसको बोलते हैं अपन, एडक्ट बनते हैं लुईस Acid लुईस बेस के रिएक्शन में, समझ गए बात को। तो ये बहुत छोटी सी चीज थी लुईस Acid लुईस बेस, बहुत ज्यादा कुछ है नहीं, काफी चीजें पहले से पढ़ रखी थी और जो लोग नए भी हैं तो उनको भी समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलो इसको नोट करो फिर आगे बढ़ते हैं। चलो बच्चों, तो इस लेक्चर में जो हमने पढ़ा उससे रिलेटेड प्रैक्टिस कर लेते तो आपको Acid base कॉन्सेप्ट से अच्छी चीजें क्लियर हो जाएंगी। कई सारे क्वेश्चन मैंने यहाँ लिए हैं। क्या कह रहे हैं इसमें, which of the following is a Bronsted base, कौन सा ब्रॉन्स्टेड बेस है, चेक करो जरा कौन सा ब्रॉन्स्टेड बेस है, किसके पास लोन पेयर है, ठीक है। मैं यहां पर जो भी, अ, क्वेश्चन मल्टीपल होगा उसको मल्टीपल बता दूंगा, सिंगल होगा सिंगल। तो ये क्या है, ये है आपका मल्टीपल आंसर करेक्ट, ठीक है, ध्यान से देखना, स्टार लगा दिए, मल्टीपल आंसर करेक्ट है, एक से ज्यादा। Which of the following is a Bronsted base, सोचना जरा। HCN Bronsted base है क्या? नहीं, ये H plus देता है, ये ब्रॉन्स्टेड Acid है। H2PO4 negative, ये ब्रॉन्स्टेड बेस है क्या? यस है। क्यों? इसको अगर H plus मिल जाएगा तो H3PO4 बना लेगा, सेकंड सही है। और NH4 plus ना तो ये H plus देगा और ना ही H plus लेगा, नहीं H plus देगा लेकिन ये H plus लेगा नहीं। क्यों? ब्रॉन्स्टेड बेस पूछा है ना, तो NH4 positive H plus देकर अमोनिया बना लेगा, लेकिन ये H plus लेकर NH5 2 plus थोड़ी बनाएगा, है ना। अगला देखो जरा फोर्थ वाला, ये भी सही है, क्यों? ये Cl minus H plus लेके HCl बना लेगा। अगला सवाल सिंगल आंसर करेक्ट है, ठीक है, ये सारे ही सिंगल आंसर करेक्ट है, बस यही एक मल्टीपल लिया था मैंने। Which has weak conjugate base, weak conjugate base. अच्छा Conjugate base सोचना क्या होता है, मेरे पास कोई Acid है, मान लो HA, ये H plus निकालेगा तो क्या बनाएगा, A negative. मुझे ये वीक चाहिए, मतलब HA strong होना चाहिए ना, मतलब इनमें से स्ट्रॉन्ग Acid देख लो, ये वीक है, वीक को W लिखता हूं, W, W weak, strong weak, मतलब स्ट्रॉन्ग अगर Acid हुआ तो उसका Conjugate बेस भैया वीक होगा, बहुत आसान है। अगला देखना, identify Lewis acid in following reaction, बताओ जरा लुईस Acid क्या होता है, लोन पेयर लेने वाला, ध्यान से देखना, SnCl2 plus Cl minus, Cl minus अपना लोन पेयर Sn को दे रहा है तब ये बन रहा है, तो क्या चाहिए लुईस Acid, तो ये इसमें La हो गया। यहां देखना जरा, नाइट्रोजन अपना लोन पेयर इसको देगा तो ये La हो गया, तो ये बनेगा।
ये Cl minus अपना लोन पेयर इसको देगा तो ये La हो गया, बहुत आसान है। तो Cl minus अपना लोन पेयर एल्यूमिनियम को देगा तो लुईस एसिड है। अमोनिया में नाइट्रोजन अपना लोन पेयर H plus को देगा तो H plus Lewis acid है। Cl minus अपना लोन पेयर Sn को देगा तो ये लुईस एसिड है। बहुत आसान चीजें है ना। अगला सवाल देखो, identify two Bronsted bases in the reaction. Bronsted base क्या होते हैं सोचो, बेसिक डेफिनेशन अगर आपको पता होती सवाल बना लोगे आप acid base का, है ना। ब्रॉन्स्टेड बेस क्या होते हैं, जो H plus लेते हैं। ध्यान से देखना जरा, इन दोनों की जब रिएक्शन हुई तो ये बना और ये बना। देखना PO4 three negative ने H लिया तभी तो ये बना, इसने H लिया ना, इससे लिया तो इसने H लिया तो ये क्या है, ब्रॉन्स्टेड बेस। इसने लिया H तभी ये बना। और अगर रिवर्स रिएक्शन देखोगे तो C2O4 two negative ने H लिया तो ये बना, ऐसा बोलूँगा मैं। तो इसने H लिया किससे, इससे, तो H इसने इसको दिया और यहाँ पर इसने इसको दिया, तो जिसने लिया वो क्या हो गए, ब्रॉन्स्टेड बेस हो गए। तो दो ब्रॉन्स्टेड बेस आइडेंटिफाई करने तो ये दोनों हो गए, बहुत आसान। Which is not a Lewis base, कौन सा लुईस बेस नहीं है, lone pair donor, lone pair donor और यहाँ भी लोन पेयर डोनर। आप बोलोगे आई प्लस में भी तो लोन पेयर है, अरे भैया अगर इलेक्ट्रॉन की कमी है तो पहले कमी को पूरा करेगा, जबरदस्ती लोन पेयर देकर अपने आप पे डबल पॉजिटिव थोड़ी बनाएगा। मतलब इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है आई प्लस के पास, ध्यान रखना। आप बोलोगे सर आयोडीन के पास होते हैं सात इलेक्ट्रॉन, ठीक है, तो एक लोन पेयर, दो, तीन और प्लस, ऐसा होगा, बिल्कुल सही है। छह इलेक्ट्रॉन इसके पास होंगे आई प्लस के पास, क्योंकि सेवन होते हैं ना इसके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन, छह होंगे इसके पास, मतलब वैकेंट ऑर्बिटल होगा। तो आप बोलोगे सर लोन पेयर दिलवाओ ना, लोन पेयर दिख रहे हैं, ऐसा नहीं होता। अगर इलेक्ट्रॉन की कमी है तो लुईस एसिड ही होगा, ये ध्यान रखना आप, है ना। इसलिए मैंने क्वेश्चन लिया है आपके सामने ये, क्योंकि कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे, पूछते हैं कि सर लोन पेयर है तो दिलवाओ, लेकिन भैया वैकेंट ऑर्बिटल है ना, पहले ही अपना ऑक्टेट कंप्लीट करेगा फिर ये लोन पेयर देगा, पहले ऑक्टेट तो कंप्लीट कराओ आपको, है ना। Which is not a Bronsted acid, कौन सा ब्रॉन्स्टेड एसिड नहीं है? ब्रॉन्स्टेड एसिड क्या होते थे, जो H plus देते हैं, क्या देते हैं, H plus. देखो क्या ये H plus देगा? यस दे देगा, CH3NH2 बना लेगा, H निकाल, नहीं ये चार गलत लिख दिया मैंने, CH3NH3 plus होगा, ठीक है। तो ये क्या करेगा, H देकर CH3NH2 बना लेगा, यहां ये H लेगा, ठीक है, H लेगा, ये ये H दे भी सकता ले भी सकता है, और ये H देगा। मुझे क्या चाहिए, ब्रॉन्स्टेड एसिड, मतलब जो H दें। क्या इधर से कोई H देगा? कार्बन से जुड़ा H नहीं निकलता, ऑक्सीजन से जुड़ा है क्या H? H है ही नहीं तो कहां से जुड़ा है भाई। सेकंड आंसर, ये H दे सकता है, CH3NH2 बना लेगा, ये H दे सकता है, OH माइनस बना लेगा, ये H दे सकता है, SO4 two minus बना लेगा, है ना। तो क्या पूछा है, which is not a Bronsted acid, कौन सा नहीं है, तो सेकंड आंसर। अब कई लोग इसमें ऐसा भी बोलते हैं सर ये H plus दे भी सकता ले भी सकता, तो क्या हम इसको Amphi protic बोल सकते हैं? यस बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ये भी H दे सकता ले सकता है, Amphi protic, यस। इसको Amphi protic मत बोलना, क्यों? ये H ले नहीं सकता, क्यों? NH4 two plus थोड़ी बनाएगा, ये H दे सकता है, ये ध्यान रखना है ना। चलो तो इसका answer second, conjugate acid of ZnOH whole twice. अब बताओ जरा एसिड कैसे निकालते थे conjugate acid? ZnOH whole twice को क्या मिल जाए, क्या मिल जाए, इसको H plus अगर मिल जाए तो Conjugate Acid बन जाएगा ZnOH ठीक है, ऐसा, और एक OH यहां मैं ऐसा लिख रहा हूं OH2 पॉजिटिव, ऐसा लिख सकता हूं मैं। भाई Zn के पास दो OH थे ना, तो एक OH, एक OH और एक OH को H दे दिया तो OH2 प्लस बन गया। अब आप क्या करो, इसको मैच करा लो, ऑप्शन में दिख रहा है क्या, कहीं नहीं दिख रहा, तो कई लोग क्या इसका आंसर नन लगा देते हैं। ऐसा मत करना कि आप बोलो सर ये तो हमें दिख ही नहीं रहा, क्यों, आपके हिसाब से तो ये आना चाहिए ZnOH और OH2 प्लस, ऑप्शन में है ही नहीं तो नन लगा दो, ऐसे मत करना भाई। अगर कभी H2O प्लस आ रहा है तो आप उसको निकाल दो, इसको निकाल दो, इसको निकाल दो, तो क्या बनेगा, बचेगा ZnOH प्लस बचेगा बस। तो आंसर दिख तो रहा है आपको पहला वाला। तो ये क्वेश्चन बहुत प्यारा क्वेश्चन है। Conjugate acid of ZnOH whole twice को लोग ये लिख देते हैं, ये सोचने लगते हैं और नन लगा देते हैं, ऐसा मत करना, इसका आंसर फर्स्ट आएगा। क्यों, ZnOH और OH2 प्लस है, और वैसे भी आप क्या बोलते हो, आप क्या बोलते हो, OH2 जो है वो तो निकल जाएगा ना, वाटर है, ठीक है, तो वो निकल जाएगा तो क्या बनेगा ZnOH और प्लस उस पर रह जाएगा। समझ गए बात को? तो ये बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन थे, इससे पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट आपके रिवाइज हो गए होंगे और एक दो बहुत बढ़िया सवाल भी आए बीच बीच में, ठीक है। तो आप अपन मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में Ionic Equilibrium के। पहले लेक्चर में हमने पूरा कंप्लीट acid base theory हमने पढ़ ली है। कुछ चीजें जरूर होती हैं इसमें सॉल्वेंट से रिलेटेड, प्रोटिक सॉल्वेंट बताओ या, अ, प्रोटोजेनिक स्पीसीज बता दो, इस टाइप से, तो वो हम एंड में जब चैप्टर अपना खत्म होगा ना, क्योंकि वो बहुत लेस इंपॉर्टेंट होते हैं इस चैप्टर के लिए, तो लास्ट में हम एक बार लिख लेंगे भले ही। अभी जितना जरूरत है आपको आगे के टॉपिक के लिए जो चीजें चाहिए वो मैंने आपको बता दी है, तो इनको बहुत अच्छे से पढ़ के आना नेक्स्ट लेक्चर में, तभी आपको अगला वाला समझ में आएगा, है ना। चलो इसको नोट करो।